Hello friends, welcome to my channel. तो आज हम स्टाइलिश हैंकरचीफ कुर्ती की कटिंग और stitching करेंगे। तो इसके लिए हमने तीन मीटर फैब्रिक लिया है और इस फैब्रिक की विड्थ है फोर्टी फोर इंच। तो सबसे पहले हमने फैब्रिक को डबल फोल्ड करके रखा है। तो यहाँ पर ओपन साइड है और यहाँ पर फोल्ड साइड है। तो ये इसकी लंबाई है और ये इसकी चौड़ाई है। अभी यहाँ पर इन दोनों कॉर्नर को उठाकर हम फोल्ड करेंगे। इस तरह से हमें इसको फोर फोल्ड कर लेना है। तो हमने इसको फोल्ड कर लिया है। ये देखिए, ये फोर लेयर्स है और इसकी जो विड्थ है वो ट्वेंटी नाइन इंच की है। तो यहाँ पर भी हमें ट्वेंटी नाइन इंच पर मार्क करना है। तो सबसे पहले हम बॉटम पार्ट के लिए कपड़ा निकाल रहे हैं। तो यहाँ पर भी ट्वेंटी नाइन इंच पे मार्क करके स्ट्रेट लाइन ड्रा कर लेनी है। तो देखिए, हमने यहाँ पर लाइन ड्रा कर ली है। उसके बाद यहाँ पे नीचे जो कपड़ा बचा है इसमें से ही हमें स्लीव्स के लिए और टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकालना है। तो अभी हम इसको मेजर करके देखेंगे। तो यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो फोर्टीन इंच की आई है टॉप पार्ट के लिए। तो यहाँ पर मैं फोर्टीन इंच ही टॉप पार्ट की लेंथ रखूँगी। अगर आपको फिफ्टीन इंच चाहिए तो आपको यहाँ पर फिफ्टीन इंच पर लाइन ड्रा करनी है, उसके बाद ही इसकी कटिंग करनी है। तो अभी हम इसकी यहाँ से कटिंग करेंगे। तो ये हमारा टॉप पार्ट के लिए और स्लीव्स के लिए और बॉटम पार्ट के लिए कपड़ा निकल आएगा। तो देखिए, इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी ये हमारा बॉटम पार्ट का कपड़ा है, इसको हम साइड में रख लेंगे। अब ये हमारा टॉप पार्ट के लिए और स्लीव्स के लिए कपड़ा है, तो इसको अभी हम फोर फोल्ड करेंगे इस तरह से। तो देखिए, हमने इसको फोर फोल्ड करके रखा है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने ट्वेल्व इंच की ली है। जितना आपका चेस्ट का साइज़ है उसको फोर से डिवाइड करना है और उसमें दो से ढाई इंच मार्जिन लेना है। और टॉप पार्ट की लेंथ ली है फोर्टीन इंच। अभी इसकी कटिंग करेंगे। तो देखिए, इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। तो ये हमने टॉप पार्ट के लिए कपड़ा निकाल लिया है। यहाँ पर ये फोर लेयर्स है और यहाँ पे फोल्ड साइड है। और ये जो कपड़ा बचा है इसमें से हम स्लीव्स की कटिंग करेंगे। अभी हम इस पे मार्किंग करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर शोल्डर लेंगे। तो शोल्डर मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अभी यहीं से आर्मोल लेंगे तो आर्मोल भी मैं ले रही हूँ सिक्स पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हमें चेस्ट का fourth part plus two inch margin लेना है, तो मैं ले रही हूँ ट्वेल्व इंच।
अभी यहाँ पर हमें कमर का fourth part plus two inch margin लेना है तो मैं ले रही हूँ नाइन पॉइंट फाइव इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे। अभी यहाँ पर हम वन इंच ऊपर मार्क करेंगे और हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ करेंगे। अभी हमें आर्मोल ड्रॉ करना है तो इस लाइन का हमें हाफ लेना है और यहाँ से आर्मोल का शेप देना है। ये बैक का आर्मोल है और हाफ इंच अंदर से फ्रंट का आर्मोल भी ड्रॉ कर लेना है। अभी नेक की मार्किंग करेंगे तो नेक विड्थ मैं ले रही हूँ थ्री इंच और नेक डीप मैं ले रही हूँ फाइव इंच फ्रंट के लिए और बैक के लिए मैं ले रही हूँ थ्री इंच। उसके बाद हम राउंड शेप ड्रॉ करेंगे फ्रंट नेक के लिए और बैक नेक के लिए भी। अभी कटिंग करेंगे, सबसे पहले बैक नेक और बैक आर्मोल कट करेंगे। तो हमने कटिंग कर ली है, अभी हम इसे ओपन करेंगे और इसमें से बैक पार्ट को साइड में रखेंगे और फ्रंट पार्ट को फिर से फोल्ड करेंगे और फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग करेंगे। तो हमने फ्रंट नेक और फ्रंट आर्मोल की कटिंग कर ली है। अभी स्लीव्स की कटिंग करेंगे तो इसके लिए हमने फैब्रिक को फोर फोल्ड करके रखा है। ये ओपन साइड है और ये फोल्ड साइड है और इस फोर फोल्ड की जो विड्थ है वो हमने ली है टेन इंच। जितना आपका आर्मोल है उससे तीन इंच ज़्यादा लेना है और स्लीव्स की लेंथ ली है हमने थर्टीन इंच। अभी यहाँ ओपन साइड में हम तीन इंच पे मार्क करेंगे और यहाँ से स्लीव्स का शेप दे देंगे। अभी यहाँ पर स्लीव्स बॉटम लेंगे तो वो मैं ले रही हूँ सेवन इंच। इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ देंगे और स्लीव्स की कटिंग कर लेंगे। तो हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। यहाँ पर हम एक छोटा सा कट लगा लेंगे। उसके बाद स्लीव्स को ओपन करके रखेंगे। यहाँ पर दोनों स्लीव्स की सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है या फिर उल्टी साइड अंदर की तरफ रखनी है। उसके बाद ही हमें फ्रंट का आर्मोल ड्रॉ करना है और इसकी कटिंग करनी है। तो इस तरह से हमने स्लीव्स की कटिंग कर ली है। अभी बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे तो ये हमने फैब्रिक पहले से ही निकाल लिया है। ये देखिए यहाँ पर ये फोर फोल्ड में है और ये फोल्ड साइड है। तो यहाँ पर एक फोल्ड साइड होना ज़रूरी है। अभी जो टॉप पार्ट कट किया था इसे हम यहाँ पर रखेंगे और और कमर का मेजरमेंट ले लेंगे। तो ये साढ़े नौ इंच है तो यहाँ पर हम तिरछे में साढ़े नौ इंच पर निशान लगा लेंगे।
अभी इस निशान को हम ऊपर से मेजर करेंगे तो ये साढ़े छः इंच आया है तो इंची टेप को घुमाते हुए हम पूरे में साढ़े छः इंच पर निशान लगा लेंगे और राउंड शेप ड्रॉ कर लेंगे। अभी यहाँ पर इसकी जो लेंथ है वो यहाँ पे 22 इंच की है तो हमारे जो कुर्ती की लोअर लेंथ रहेगी वो 22 इंच की रहेगी और इस तरफ भी 22 इंच ही है। अगर यहाँ पर कम ज़्यादा है तो आपको एक्स्ट्रा कपड़े को कट करके दोनों को बराबर करना है। अभी इसके सेंटर में एक मार्क करके यहाँ पर हम कॉर्नर तक मेजर करेंगे। तो इसकी जो लेंथ आई है वो 35 इंच की आई है, जो हमारी हाई लेंथ रहेगी। तो अभी इसकी हमें कोई कटिंग नहीं करनी है, यहाँ पर सिर्फ हमें वेस्ट लाइन की कटिंग करनी है। तो यहाँ पर हमें हाफ इंच तक का मार्जिन छोड़ना है, उसके बाद ही इसको कट करना है। और यहाँ पे फोल्ड आया है तो इसको भी हम कट करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमने इसकी कटिंग कर ली है। अभी मैं आपको इसको ओपन करके दिखा देती हूँ। तो इसका शेप इस तरह से आएगा और ये हमारे दो पार्ट्स है, फ्रंट और बैक के लिए। अभी stitching करेंगे तो हमने फ्रंट का पार्ट लिया है, तो सबसे पहले फ्रंट नेक बनाएंगे। तो इसके लिए हमने नेक के शेप की स्ट्रिप ली है, इसे इसके ऊपर रख के स्टिच करेंगे। सेम इसी तरह से बैक का पार्ट लिया है तो बैक नेक के लिए भी स्ट्रिप कट कर ली है, इसे भी हम इसके ऊपर उल्टा रखेंगे और सिलाई लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर सिलाई लगा दी है। अभी यहाँ पर हमें छोटे-छोटे कट लगा लेने हैं और इस स्ट्रिप को हमें अंदर की तरफ फोल्ड कर देना है। और इसी तरह से हमने बैक पार्ट में भी स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। यहाँ पे भी छोटे-छोटे कट लगा लेंगे और स्ट्रिप को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे। तो इस तरह से हमने फ्रंट नेक बना लिया है और बैक का नेक भी बना लिया है। अभी दोनों पार्ट्स को एक दूसरे के ऊपर रखना है, हमें सीधी साइड अंदर की तरफ रखनी है और शोल्डर्स अटैच करना है। तो हमने शोल्डर्स को अटैच कर लिया है। अभी हम स्लीव्स को अटैच करेंगे। तो स्लीव्स को शोल्डर के ऊपर उल्टा रखना है और स्टिच करना है। इसी तरह से दूसरा स्लीव्स भी हम स्टिच कर लेंगे और स्लीव्स के बॉटम को डबल फोल्ड कर देंगे।
तो हमने दोनों साइड में स्लीव्स को अटैच कर लिया है। अभी हम टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को स्टिच करेंगे। तो टॉप पार्ट को बॉटम पार्ट के ऊपर उल्टा रखना है और इसको स्टिच करना है। इसी तरह से बैक पार्ट के भी टॉप पार्ट और बॉटम पार्ट को हम स्टिच कर लेंगे। तो हमने दोनों पार्ट्स को स्टिच कर लिया है। उसके बाद इसको उल्टा करना है और दोनों साइड से फिटिंग करनी है। और अभी इसका जो बॉटम है तो बॉटम के यहाँ पर तीन साइड्स आए हैं। तो इन तीनों साइड को हमें डबल फोल्ड कर देना है।